Indian postal service, जिसे हिंदी में भारतीय डाक सेवा कहा जाता है, भारत सरकार का एक सरकारी विभाग है जो देश भर में विभिन्न पोस्टल सर्विसेज प्रदान करता है। ये भारत की एक महत्वपूर्ण संस्था है जो लोगों को एक दूसरे से जुड़ने, महत्वपूर्ण दस्तावेज भेजने और वित्तीय लेन देन करने का एक सुविधाजनक तरीका प्रदान करता है। भारतीय डाक सेवा के बारे में अधिक जानने के लिए यह वीडियो पूरा देखें। भारत में डाक व्यवस्था का प्रारंभ पहली बार सत्रह सौ छियासठ में हुआ था। सत्रह सौ चौहत्तर में कोलकाता में वारेन हेस्टिंग्स ने भारत का पहला डाकघर स्थापित किया था। पहला डाक टिकट भारत में सिंध जिले में एक जुलाई अठारह सौ बावन को जारी किया गया था। सबसे पहले भारतीय डाक टिकट पर रानी विक्टोरिया की तस्वीर छापी गई थी। ये डाक टिकट एक अक्टूबर अठारह सौ चौवन को जारी हुआ था। आजादी के बाद भारत का पहला डाक टिकट इक्कीस नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को जारी हुआ था। करीब एक दशमलव पाँच लाख से अधिक डाकघरों के साथ भारत में दुनिया का सबसे बड़ा डाक का नेटवर्क है। हर साल दस अक्टूबर को भारत में राष्ट्रीय डाक दिवस मनाया जाता है। दुनिया का सबसे ऊंचा डाकघर हिमाचल प्रदेश के हिक्किम में स्थित है। इसकी ऊंचाई चार हज़ार चार सौ मीटर चौदह हज़ार चार सौ छत्तीस फीट है। भारत का सबसे बड़ा डाकघर मुंबई शहर में स्थित मुंबई post office है। Postal index number pin code की शुरुआत पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ बहत्तर को श्रीराम भीकाजी वेलनकर द्वारा की गई थी। दुनिया का एकमात्र तैरता हुआ डाकघर श्रीनगर के डल झील पर स्थित है। आजाद भारत का पहला डाक टिकट चौदह पैसा का था। उन्नीस सौ चौरासी में सबसे रंगीन टिकटों की अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता में कोचीन के टिकटों को दूसरे स्थान पर रखा गया था। देश के बाहर पहला भारतीय डाकघर उन्नीस सौ तिरासी में अंटार्कटिका में स्थापित हुआ था। इंडिया post को अपनी उत्कृष्ट सेवाओं के लिए कई पुरस्कार मिले हैं, जिनमें universal postal union U P U का ऑपरेशनल एक्सीलेंस अवार्ड भी शामिल है। महात्मा गांधी पहले व्यक्ति थे जिनकी तस्वीर स्वतंत्र भारत के टिकट उन्नीस सौ अड़तालीस पर चित्रित की गई थी। जब देश आजाद हुआ था तब पूरे देश में तेईस हजार तीन सौ चौवालीस डाकघर थे। शहरी क्षेत्रों में उन्नीस हजार एक सौ चौरासी और ग्रामीण क्षेत्रों में चार हजार एक सौ साठ थे।
वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।